हाँ जी, गुड इवनिंग। तो सर इतनी रात में क्यों आना पड़ा? न्यू सिलेबस आया हुआ है और बच्चे डरे हुए हैं, पता नहीं क्या चेंज हुआ क्या चेंज नहीं हुआ। और मैं भी बहुत दिनों से इंतज़ार कर रहा था यार कुछ नया आएगा, कुछ नया आएगा, और आ गया। और नया क्या हुआ सर, नया क्या हुआ ये बताइए। नया बस ये हुआ कि एसएफएम का नाम चेंज करके एफ ए एफ एम कर, बस, और कुछ नया नहीं। समझाने की कोशिश करो, सीरियसली कुछ नया नहीं हुआ, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये है हमारा final course paper two advance financial management new scheme, ठीक है। टोटल मिलाकर अगर देखोगे हमारे फाइनेंशियल मैनेजमेंट में, एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट में तो पंद्रह चैप्टर्स, ठीक। सर इससे पहले क्या चलता था? इससे पहले हमारा चलता था स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट। और सर टोटल मिलाकर कितने चैप्टर है? चौदह चैप्टर है, तो एक चैप्टर ऐड हुआ, ठीक है, काम की चीज, एक चैप्टर ऐड हुआ और उसका नाम है चैप्टर नंबर थ्री, और नाम क्या sir? Advance capital budgeting decision. पहले उस पर बात कर ले, फिर बाकी टॉपिक पे बात करते, देखते हैं क्या चेंज हुआ क्या चेंज। तो मुद्दे की बात यही है कि जो ऐड हुआ है वो ऐड हुआ है एडवांस कैपिटल Budgeting. अब बच्चों के मन में यार सर ये एडवांस कैपिटल Budgeting क्या है? हमने सीए इंटर में तो कैपिटल Budgeting पढ़ा है, तो जो सीए इंटर में पढ़ा है उसी का कोई एडवांस रूप आया होगा, कोई रूप वूप नहीं आया, जो इंटर में पढ़ा है वही फाइनल में पढ़ना है। हे भगवान ऐसे कैसे है? हाँ ना यार यही तो दिक्कत। इंटर में क्या पढ़ा था? अगर मैं इंटर की बात करूं, कहाँ गया भाई इंटर? ये था आपका पुराना वाला इंटर, हाँ सर सीए इंटर पुराना सिलेबस। इसमें मॉड्यूल टू में कैपिटल Budgeting पढ़ते थे। कैपिटल Budgeting में एक इन्वेस्टमेंट डिसीजन था और एक risk analysis in capital budgeting था, ठीक है। रिस्क एनालिसिस याद है, प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच था, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच था, रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट था, डिसीजन ट्री था, सेंसिटिविटी एनालिसिस था, सिनारियो पढ़ा हुआ है आपने, मना नहीं कर सकते, हाँ सर पढ़ा हुआ है, सिनारियो एनालिसिस था, रिप्लेसमेंट डिसीजन था, वो तो आज भी है। अब इंस्टीट्यूट भाई साहब ने क्या किया, ये वाला अब न्यू स्कीम में जो है सीए इंटर में फाइनेंशियल मैनेजमेंट में ये वाला टॉपिक हटा दिया, risk analysis in capital budget, और उसको उठाकर अब उसने यहां डाल दिया एड, और उसका नाम कर दिया एडवांस्ड कैपिटल Budgeting. बस।
तो क्या सर ऑलरेडी हमारा ये पढ़ा हुआ है? हाँ, आपका ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, टेंशन ही खत्म। ये तो आपको बोनस में मिल गया भाई। तो सर वही वाले क्वेश्चन हो गए कि सेम जो सीए इंटर में है। मैं नहीं, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि वही वाले क्वेश्चन है, वहाँ थोड़े इजी लेवल के। तो सर ये तो आप तो बोल रहे थे, बेटे मेरी बात सुनो, जब न्यू स्कीम आया था उससे पहले वाला, पहले और पहले की बात कर रहा हूँ, जब सिलेबस चेंज हुआ था उस समय कैपिटल Budgeting करके एक टॉपिक था सीए फाइनल में। जब चेंज हुआ सिलेबस तो कैपिटल Budgeting को उसने उठाया, जो रिस्क एनालिसिस है, पूरा की पूरा कैपिटल Budgeting उठाया सीए फाइनल से और उठाकर सीए इंटर में डाल दिया। उस लेवल के क्वेश्चन नहीं डाला पर सीए इंटर में डाल दिया, ठीक है। और आश्चर्य की बात सुनो, मेरी बात समझो, उसमें क्वेश्चन थोड़े एडवांस लेवल के थे। फाइनल में, सीए फाइनल में जो कैपिटल Budgeting हटाया था पहले और इंटर में जब डाला तो जो एडवांस लेवल के थोड़े से हैवी क्वेश्चन थे वो क्वेश्चन हटा के बचे कुछ क्वेश्चन उसने वापस डाल दिया, ठीक है, सीए इंटर में डाल दिया था। अब सुनो सबसे इंपॉर्टेंट बात, उस समय मैंने पूरा कैपिटल Budgeting, क्योंकि वो हटने वाला था, तो पूरा कैपिटल Budgeting रिकॉर्ड करके यूट्यूब में डाल दिया था। पुरानी रिकॉर्डिंग है, यूट्यूब में डाल दिया था, ठीक है, ठीक है सर। अब वापस इंटर से हटाकर फाइनल में डाला है, लेकिन फाइनल में एडवांस लेवल के क्वेश्चन हो गया। मतलब अल्टीमेटली सर कहना क्या चाहते हो, कहना ये चाहता था कि पहले जो कैपिटल Budgeting हटाया था वापस वही कैपिटल Budgeting डाल दिया। और आश्चर्य की बात है कि ये वाला topic advance capital budgeting already मेरा रिकॉर्ड है और ऑलरेडी दो साल पहले, तीन साल पहले से यूट्यूब में डाला हुआ है। और अगर आप उसकी रिकॉर्डिंग देख लीजिए, उसके नोट्स, उसके notes already PDF already description में, और मैं, मैं इस वाले डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक शेयर कर देता हूँ। आपको करना नहीं है, मैं बता रहा हूँ कि यार कोई चेंज नहीं। तो मैं ये कह रहा हूँ कि वो जो मैंने करवाया है यूट्यूब में डाला हुआ है रिकॉर्डिंग, डाल रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ पहले की रिकॉर्डिंग, उसका एक एक क्वेश्चन इसमें कवर है। मतलब इसका कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो मैंने इस रिकॉर्डिंग जो डिस्क्रिप्शन में डाल रखा उसमें कवर नहीं किया, मतलब कुछ चेंज नहीं। ठीक है सर, कैपिटल Budgeting में कुछ चेंज नहीं। हालांकि उस रिकॉर्डिंग को मत देखिएगा, वो तो मैं नया रिकॉर्डिंग दे दूंगा आपको, उसका चिंता नहीं। और यूट्यूब में डालने वाला हूँ, यूट्यूब वालों के लिए मैं क्या करूंगा मैं आपको बता दे रहा हूँ। पहले हम मुद्दे की बात करें, ठीक है, तो ये नया आया है। इसके अलावा सर बाकी चैप्टर में क्या हुआ ये भी बता दीजिए। अब यकीन मानना मेरी बात सुना, बाकी चैप्टर्स में एक भी, एक भी क्वेश्चन नया नहीं आया। क्वेश्चंस मैंने एक एक क्वेश्चन देखकर ही आपसे, एक भी क्वेश्चन नया नहीं आया। कॉन्सेप्ट नए नहीं आए, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, कॉन्सेप्ट्स आए हैं, डेरिवेटिव में आए हैं, म्यूचुअल फंड में आए हैं, एक आध कॉन्सेप्ट और भी जगह, अ, फॉरेक्स में आया हुआ है, कॉन्सेप्ट्स नए आए हैं लेकिन उससे रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं डाला है इंस्टीट्यूट, उसने सिर्फ वही क्वेश्चंस डाला आईसीएआई ने जो पहले से आपके स्टडी मैट में थे, बस नया कुछ नहीं। तो फिर सर नया जो टॉपिक आया उसके क्वेश्चन, उसके क्वेश्चन हम बनाएँगे, हम कहीं ना कहीं से उठाएँगे। आईसीएआई ने तो दिया नहीं क्वेश्चन, तो कहीं ना कहीं से उठाकर आपको पढ़ाएँगे, आप उसकी चिंता ना करो, ठीक है। तो आप, आप मिला लेना, आप मुझ पे क्यों ट्रस्ट करो, आप मिला लीजिएगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ, एक भी क्वेश्चन नया नहीं किसी भी टॉपिक में, ठीक, ओके, तो चिंता वाली बात है ही नहीं है। सर आप यूट्यूब वाले बच्चों के साथ, अ, क्या करने वाले हो, क्या पढ़ाने वाले हो, तो सुनो, जो एडवांस कैपिटल Budgeting है इसका पूरा की पूरा लेक्चर स्टडी मैट से, जो स्टडी मैट में जितने भी क्वेश्चन है वो पूरे के पूरे क्वेश्चन मैं यूट्यूब में डाल दूँगा न्यू रिकॉर्डिंग के साथ। सर रेगुलर वाले बच्चे भी वहीं से देखें? नहीं भाई नहीं, रेगुलर जो मेरे बच्चे मुझसे क्लास ले रहे हैं उनको वो तो पढ़ाऊँगा, उसके अलावा एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी हमको पढ़ना पड़ेगा, उन लोगों के लिए अलग बात है, उन लोगों की बात क्लास में होती है, बात खत्म। आपको मैं पूरा की पूरा ये वाला रिकॉर्डिंग दे दूँगा, टेंशन खत्म आपका। इसके अलावा एक मुद्दा और है, वो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। यहाँ हमको मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आपने पहले से क्लास ले रखी है तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस मुझे, मैंने बटोर रखा है, डेरिवेटिव के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कहीं कहीं से उठाकर रखा है, क्योंकि अभी तक आईसीएआई ने एमसीक्यूज तो दिया नहीं है कहीं से भी। 30 नंबर है यार, तो उस हालाँकि कॉन्सेप्चुअल ही होगा, कॉन्सेप्ट आपके अच्छे तो हो जाएगा, पर फिर भी प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी। तो यूट्यूब वाले बच्चों को मैं दो तरह से हेल्प करूँगा, जो नया कॉन्सेप्ट आया वो तो समझा ही दूँगा, एडवांस कैपिटल Budgeting पूरा की पूरा चैप्टर यूट्यूब में अपलोड हो जाएगा उसकी, और अपलोड है ऑलरेडी, पर नया अपलोड हो जाएगा, ठीक। और तीसरी बात, बात होगी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, वो मैं करवा दूँ। तो बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है, इसके लिए बहुत ज़्यादा क्लासेस भी नहीं लगती। तो बस इतना ही बताना था, चिंता ना करो, आराम से आराम से, अ, रिलैक्स हो जाइए। रिलैक्स कि यार बहुत तो ये था कि यार क्या चेंज होगा क्या नहीं होगा, कितना और एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा, कुछ एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। इतना ही बताना था। Thank you so much. मिलते हैं अब जल्दी जल्दी मिलेंगे। अब तो सीए फाइनल वाले बच्चों के लिए मैं पक्का जल्दी जल्दी वीडियो लेकर आ रहा हूँ। Thank you. बहुत दिनों से आपके लिए कोई वीडियो डाला नहीं हूँ, तो कल से ही स्टार्ट करते हैं। Thank you.